अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें तो चलिए देखते हैं आज की रेसिपी मीठा मुझे और मेरी घर में सबको बहुत अच्छा लगता है लेकिन क्या होता है कि दिवाली पे इतनी सारी मिठाइब आदिया और लास्ट में मतला दो तिन दन के बार ना सारी वराइटी की थोड़ी थोड़ी मिठाइब बच आती है यहां पे मेरे पर स्मूंग डाल की यहां पर मैंने लेली है दो छोटी छोटी से ग्लासे वाटका शॉर्ट्स अगर आपकी घर में हो तो ले लिए और वाइस कोई भी ग्लासे ले ले लीजी है आपर काटोरी में बना सकते हैं तो छली फटा फटा सी इनको नया रूप देते मोडिफाई कर देते हैं अपनी ब बेस बना देते हैं इसको मिठाई को हम अपनी जो मौडिफाइड मिठाई होने वाली है उसका बेस बना देते हैं तो इसको चम्मच से थोड़ा सा इस सेट कर रहे है और इस रेसिपी के लिए कोई भी लेफ्ट ओवर स्वीच यूस कर सकते हैं जिसे की काजू कतली, लड़ थोड़ा बर्फी या कोई भी इंडियन स्वीच जो आपके पास पची होई हो घर में वह आप इस यूज करके यह वाली रेसिपी कर सकते हैं सबके साथ इसका टेस चला जाएगा अच्छा लगता है मुझे तो अच्छा लगता है आप एक पार राई ज़र करना और इसके ब बना जाएगा इससे ऑप्शनल है अगर घर पर नहीं रखा है तो फिर आने दीजेगा मेरा इसके बना लीजेगा और नादिल का बुरादा यूज करने के बाद अब हम लेंगे तोड़ा सा मलाई या क्रीम अगर आपके पास घर में अमूल क्रीम या फ्रेश क्रीम रखा है अगर आप क्रीम यूज करें तो फिर थोड़ा से चलाना पड़ेगा इतना भी नहीं चलाएंगे कि मलाई से मखन बन जाए क्योंकि मलाई को जादा चलाने से तो उससे बटर बन जाता है बस स्मूध होने तक चला लेंगे और उसके पाद हमने जू मिठाई रखी है ग्लास तो थोड़े से त्राइफूट्स यहां पर यूज करेंगे अपनी चॉइस के ले लिजेगा आप कोई भी तो यहां पर मैंने तो थोड़े से बादाम को इस तरह से क्रेश कर लिया है या फिर चोटा चोटा कट कर लें बादाम पिस्ता काजू कुछ भी ले सकते हैं और बादाम डालने के बार आप हम दुबारा से मिठाई उस करेंगे तो आधा अधा पीस को हम पहले की तरह ही करश करके फिला करके डाल देंगे गलास में आम मोती चूर के लड़ू के साथ बहुत अच्छी मनती है यहाली डिजर्ट तो अगर कभी लड़ू बच जाएं तो फ एक एक चमर्स मलाई को या क्रीम को फिला करके डाल देंगे. अब हम एक बार और ड्राइ फूट्स की लेरिंग करेंगे. बानाम चेरी स्याफ़ जो भी आप यूज करने हैं. और थोड़ा सा जो हमारी मिठाई का पीस है. हलका हलका सा बो ऐसी स्प्रिंकल कर देंगे. जब ही उपर से दिखे तो सही किस चीज से मिठाई बनी है. यह नई वाली और बस हमारी यह जो नई डेजर्ट है, मॉडिफाइड डेजर्ट है, लेफ्टोवर स्वीट के साथ बिल्कुल रेडी हो जाएगी. इनको बनाना भी बहुत इंटरस्टेंगा, बच्चों से बनवाईएगा अपने घर के, बच्चों को इसको बनाने में भी मजाएगा. और अपने हाथ से बनाएंगे तो वो ज़रूर खाएगे, उनको टेस्टी भी लगेगा. तो कैसी लगी आपको याज की रेसिपी और हाँ इसको बनाने के बाद आप 5-10 मिनट के लिए फ्रिज में रग देना और फिर ठंडी ठंडी ठ्राई करना, बहुत टेस्टी लगेगी. मैंने तो इस तरह से बहुत बार बनाई है और हमारे घर में उसके बाद जो लेप्टोवर स्वीच कोई नहीं खा रहा होता हो इतम चट हो जाती है तो आप ट्राई करना मुझे कॉमें सेक्शन में बताना आपको रेसिपी कैसी लगी ऐसी और इसी टेस्टी क्विक रेसिप या मैसे स्वाज सके तो चलिए अभी के लिए इतना ही मैं जॉइ करती हूँ यह अपनी मीथी मीथी बडिया बडिया सी रेजल और हम फिर से में लगे चीना इंडर केचन में एक नई रेसिपी एक नई वीडियो के साथ